मुझा रिजल्ट जारी होने की संभावना है तो सबसे पहले यहां आप देखिए फर्स इंडिया न्यूज राजस्तान का यह ट्विटर अकाउंट है यहां यह आज का यह LDC को लेकर बड़ा अपडेट आप देख सकते हैं जिसमें युवाव ने RSM SSB के सामने धर्णा प्रदर्शन किया यह 56 मिनिट पहले की यह न्यूज है यहां आप देखिए जैपूर RSSB के सामने LDC 18 की अभेटियों का धर्णा फोटोस भी हम आपको दिखाते हैं यहां पर आप यह लेकिए फोटोस काफी विद्यारती यहां एकरतित हुए हैं तो यह फोटोस आप देख सकते हैं सबी विद्यारतियों का और इसी के साथ दूसरा फोटो भी आप देखिए यहांपर यह फोटो आप देख सकते हैं और यह RSM SSB का ओफिस से पास में मुझे सारे विद्यारती आज एकरतित हुए और इन्हों ने धर्णाब दिया इसी के साथ न्यूस में आगे आप देखिए यहाँ आप देख सकते हैं न्यूस आप देख सकते हैं आगे आप आयोको LDC परिक्षा 2018 का परिणाम जारी करने की लगाई गुहार कहा कि बेरोजगारों के साथ मजा किया जा रहा है सेकड़ो LDC अब्यर्तियों ने अस्ताक्षर कर ग्यापन सोपा बेरोजगार अब्यर्ति सरकारों की राजनीती का शिकार हो रहे हैं अब एक उपडेट हैं अब रिसी के साथ जो ग्यापन दिया उसके बारे में भी आपको जानकरी देते हैं कि विद्यार्तियों ने क्या ग्यापन सोपा तो यह आप लेकुए देख सकते हैं यूवा हलला बूल तो ये आज ग्यापन दिया गया है अदिनस बोर्ड के चेर्मेन को तो यहाँ आप देखिए अद्यक्ष मौदे राजस्तान करमचारी चैन बोर्ड जैपूर तो यहाँ पर इन्हों ने क्या बात कही है LDC विध्यारतियों ने वो आप देखिए RPC LDC 2000 यहाँ पर यह गलत लिखा गया है विध्यारतियों के द्वारा नहीं सोरी बिल्कुल सही है RSSB यानि कि RSMSB वही बात है 2018 की परिक्षा चार चर्णों में हुई है 12 अगस, 19 अगस, 9 सितंबर और 16 सितंबर को बोर्ड के द्वारा यह परिक्षा करवाई गई, तैयारी कर रहे है विध्यारतियों इसका परिणाम का इंतजार कर रहे है और इसके साथ आगस में जानकारी दी गई है काफी परिणाम जारी नहीं किया गया है इस प्रकार परिक्रिया में काफी समय लगने की संभावना है परिणाम जारी करने के बाद इसके दित्य चरण की परिक्षा यानि की आपका टाइपिंग टेस्ट होना है इसमें यही जानकारी दी गई जिससे बेरोजगारों को काफी समय इंतजार करना पड़ सकता है अतर सबी अब्यर्तियों को आप से यही उमीद है कि आप इस प्रकारिया को जल से जल पुरा करें और टाइपिंग टेस्ट की दिनांग गोशित करें तो यही जानकारी इसमें दी गई है तो यह बेरोजगारों ने मिलके यह ग्यापन अदिनस बोर्ड को सोपा है